क्लास 12 सिब्येसी में अगर आप मैकसिमम से मैकसिमम दो सबजेक्ट में अगर आपको क्रॉस लग जाता है तब भी आप एलिजिबल रहते हो compartmental exam देने के लिए ठेक है तो आपको निश्चिंत रहने की जरूरत है पाथ सब्जेक्ट में से अगर दो सब्जेक्ट में भी आपका cross लग जाता है या फिर आप किसी absent absent भी कर जाते हो तो आपको गरप्रानी की ज़रूरत नहीं है आपके पास compartmental exam देने का option है ठीक है एकदम guarantee के साथ ठीक है इसका जो PDF वगड़ है यानि की जो सिबसी वाले का सवराची डिटेल उसका लिंक में description ये comment section में भी देदूंगा ठीक है आप निश्चिंत रहे एकदम बिल्कुल guarantee के साथ तो सब्जेक्ट मेक्सिमम निक्कत है तब भी आपका अपार्टमेंटल एकजाम दे सकते हैं मिश्चिंत रहे ना पूरेगें